नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
भारतीय सेना में झारखंड के युवाओं के लिए सुनहरा मौका, 22 जनवरी अंतिम तिथि। भारतीय सेना में बम्पर बहाली निकली है। बता दें, इसको लेकर भारतीय सेना ने इच्छुक एवं योग्य उम्मीदवारों से आवेदन मांगे हैं। झारखंड के साथ साथ देश भर के तमाम युवा जो सेना की तैयारी कर रहे हैं, उनके लिए एक सुनहरा मौका है। बता दें, इन पदों पर भर्ती के लिए आवेदन मांगे गए हैं। जो आवेदन करना चाहते हैं वे इंडियन आर्मी की आधिकारिक website Indian army dot N I C dot in पर जाकर अप्लाई कर सकते हैं। इन पदों पर आवेदन करने की अंतिम तिथि 22 जनवरी 2022 है। झारखंड मौसम विभाग ने जारी किया येलो अलर्ट। पश्चिमी विक्षोभ के कारण पिछले कुछ दिनों से झारखंड में मौसम का मिजाज बदला हुआ है। बता दें, मौसम विभाग ने झारखंड के कुछ जिलों में येलो अलर्ट जारी किया है। इन जिलों में 11 से 13 जनवरी तक मेघ गर्जन के साथ हल्की एवं मध्य दर्ज की बारिश होने की संभावना है। इस दौरान वज्रपात भी हो सकती है। इसको लेकर राज्य सरकार सतर्क और विभागीय अधिकारियों को कई आवश्यक दिशा निर्देश भी दिए गए हैं। बता दें, कोल्हान के पूर्वी सिंहभूम और सरायकेला के अलावा रांची, रामगढ़, हजारीबाग, खूंटी और बोकारो में मौसम विभाग ने येलो अलर्ट जारी किया है। इसके अलावा अन्य जिलों में भी बारिश की संभावना जताई गई है। झारखंड में मैट्रिक इंटर की परीक्षा की तिथि घोषित नहीं होने से बच्चों का भविष्य अधर में लटका। झारखंड एकेडमिक काउंसिल जैक ने अब तक मैट्रिक व इंटर की परीक्षा की तिथि घोषणा नहीं की है, जिस कारण सूबे के करीब साढ़े सात लाख बच्चों का भविष्य अधर में लटका है। जबकि सीबीएसई और आईसीएसई बोर्ड ने दसवीं और बारहवीं के पहले चरण की परीक्षा ले ली है। जैक कब तक पहले चरण की परीक्षा लेगा, इसे लेकर कोई जानकारी अब तक नहीं दी गई है। बता दें, सरकारी विद्यालयों में ऑनलाइन क्लासेस की सुविधा नहीं होने के कारण बच्चे कैसे अपनी पढ़ाई करेंगे और कैसे अपनी परीक्षा देंगे, यह भी एक प्रश्न है। बता दें, एक साल में दो बार बोर्ड की परीक्षा लेने की घोषणा करने वाला जैक पहले चरण की परीक्षा लेने में ही पिछड़ी साबित हो रहा है। एक तो कोरोना का काल, दूसरा अध्यक्ष व उपाध्यक्ष का पद 15 सितंबर 2021 से यानी पाँच माह से खाली होने से जैक का सारा कार्य ठप पड़ा है। जेपीएससी में बम्पर वैकेंसी, एक फरवरी तक करें आवेदन। कृषि, पशुपालन एवं सहकारिता विभाग में निदेशक भूमि संरक्षण के एकल पद पर नियुक्ति झारखंड लोक सेवा आयोग के माध्यम से होगी। बता दें, विभाग की अनुशंसा पर आयोग ने इन पद पर नियुक्ति के लिए योग्य अभ्यर्थियों से एक फरवरी तक ऑफलाइन आवेदन मांगे हैं। आवेदन आयोग कार्यालय में स्पीड पोस्ट, निबंधन डाक या हाथों हाथ जमा होंगे। बता दें, निदेशक भूमि संरक्षण पद पर नियुक्ति के लिए कृषि या कृषि अभियंत्रण में स्नातक के अलावा अभ्यर्थी को केंद्र, राज्य सरकार या सार्वजनिक उपक्रम में 10 साल कार्य करने का अनुभव अनिवार्य है।
होमगार्ड अभ्यर्थी सीएम हेमंत से मिलने रांची रवाना। होमगार्ड अभ्यर्थी की मांगों पर बत्तीस दिनों तक विचार नहीं करने पर अभ्यर्थियों की बीस सदस्यीय टीम पैदल मार्च करते हुए मुख्यमंत्री से मिलने रांची निकलने का घोषणा किया है। बता दें, आंदोलन का नेतृत्वकर्ता गौतम कुमार ने कहा कि छात्र नेता उदय मेहता के साथ बीस सदस्यीय टीम मुख्यमंत्री से मिलने जाएँगे। होमगार्ड अभ्यर्थियों को रवाना करते समय जल सहिया संघ व स्वयं सेवक संघ के कार्यकर्ता के साथ होमगार्ड अभ्यर्थी भी शामिल रहेंगे। बता दें, रांची जाने के क्रम में रामगढ़ के नवनियुक्त होमगार्ड अभ्यर्थी संघ के समर्थन लिया जाएगा। इसके बाद रांची मुख्यमंत्री आवास के लिए प्रस्थान करेंगे। पंद्रह जनवरी को मनेगा मकर संक्रांति व खिचड़ी पर्व। मकर संक्रांति व खिचड़ी पर्व इस बार पंद्रह जनवरी को मनाया जाएगा। इसे लेकर जिले भर में तैयारी की जा रही है। बता दें, ज्योतिष रामानंद तिवारी ने बताया कि बनारस पंचांग के अनुसार चौदह को रात्रि आठ बजकर उनचास मिनट पर सूर्य का मकर राशि में प्रवेश होगा। अतः अगले दिन पंद्रह जनवरी को सूर्योदय के पश्चात मकर संक्रांति व खिचड़ी पर्व मनाने का योग्य बनता है। इस दिन स्नान, ध्यान व दान पुण्य करने से अश्वमेध यज्ञ के बराबर फल की प्राप्ति होती है। अलर्ट मोड पर सरंडा के सात थाने दस अतिरिक्त टीम पहुँची। पश्चिमी सिंहभूम जिले के गोइलकेरा थाना क्षेत्र में चार जनवरी को पूर्वी विधायक गुरुचरण पर नक्सली हमले में शहीद हुए दो अंगरक्षकों की शहादत का बदला लेने के लिए झारखंड पुलिस व सीआरपीएफ तथा कोबरा के जवानों ने अपनी सक्रियता बढ़ा दी है। बता दें, सरंडा क्षेत्र के सात थाने अलर्ट मोड पर हैं। इन इलाकों में झारखंड जगुआर, कोबरा बटालियन और सीआरपीएफ के जवानों ने लॉन्ग रूट पेट्रोलिंग तेज कर दी है। हर तरफ से नक्सलियों की घेराबंदी शुरू की गई है, लेकिन अब तक पुलिस को कोई खास सफलता हाथ नहीं लगी है। झारखंड हाई कोर्ट में सौ कर्मचारी कोरोना पॉजिटिव, अति आवश्यक मामलों की होगी सुनवाई। हाई कोर्ट में कोरोना संक्रमण के मामले तेजी से बढ़ने लगे हैं। इसको देखते हुए अब हाई कोर्ट में सिर्फ अति आवश्यक मामलों की सुनवाई होगी। इसको लेकर हाई कोर्ट के रजिस्ट्रार जनरल मोहम्मद शकीर ने आदेश जारी कर दिया है। बता दें, आदेश में कहा गया है कि अगले एक सप्ताह तक सिर्फ अति आवश्यक मामलों की सुनवाई होगी। यह आदेश सत्रह जनवरी तक लागू रहेगा। इसके अलावा हाई कोर्ट में सिर्फ एक तिहाई कर्मी ही रोजाना काम करेंगे। हजारीबाग में कोचिंग, लॉज, पर्यटन स्थल पर सन्नाटा। हजारीबाग जिले में कोरोना के बढ़ते संक्रमण से शिक्षा व्यवस्था से जुड़े लोगों को अधिक नुकसान हो रहा है। बता दें, शहर में लगभग सौ से अधिक छोटे बड़े कोचिंग, ट्यूशन सेंटर, प्रशिक्षण संस्थान हैं। इन संस्थानों में हजारीबाग के अलावा चतरा, कोडरमा, गिरिडीह, बोकारो और धनबाद के विद्यार्थी पढ़ने आते हैं। बता दें, दो जनवरी बाईस को राज्य सरकार के आंशिक लॉकडाउन की घोषणा के बाद सभी संस्थान बंद हो गया है। जिला प्रशासन ने सदर सीओ व संबंधित थाना प्रभारी को निर्देश दिया था कि लॉकडाउन का सख्ती से पालन कराना है। संस्थानों में पढ़ रहे बीस हजार से अधिक विद्यार्थी प्रभावित हैं।
झारखंड में सोमवार को चौवालीस सौ बयासी मरीज मिले हैं, जबकि सत्रह सौ नवासी स्वस्थ भी हुए हैं। झारखंड में सोमवार के आंकड़े के अनुसार कुल एक्टिव केस की संख्या छब्बीस हज़ार बाईस है। भारत में एक लाख अठहत्तर हज़ार बयालीस नए केस मिले हैं, जबकि संतावन हज़ार सात सौ अंठानवे मरीज स्वस्थ हुए हैं। भारत में कुल एक्टिव केस की संख्या नौ लाख अड़तालीस हज़ार अड़तीस है। एचईसी कामगारों की टूल डाउन हड़ताल समाप्त। एचईसी में 40 दिनों से जारी कर्मचारियों का टूल डाउन स्ट्राइक समाप्त हो गया है। बता दें, यह टूल डाउन स्ट्राइक 2 दिसंबर को सात माह के बकाया वेतन भुगतान को लेकर हुआ था। मंगलवार को प्रबंधन और श्रमिक संगठनों के बीच छह बिंदुओं पर समझौता हुआ, जिसके बाद कर्मचारियों ने स्ट्राइक समाप्त किया। बता दें, समझौता पत्र की जानकारी मिलने के बाद कर्मचारी स्वतः अपने कार्यस्थल पर पहुँच गए। कंपनी के तीनों प्लांट सुचारू रूप से शुरू किया गया है। एनएच के लिए मुख्यमंत्री ने जल्द भूमि उपलब्ध कराने का दिया निर्देश। राज्य में दो एनएच का निर्माण एक साल से लटका हुआ है। जमीन नहीं मिलने की वजह से दोनों महत्वपूर्ण नेशनल हाईवे का काम रुका हुआ है। बता दें, मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने इसे गंभीरता से लिया है और पलामू, रांची, गुमला उपायुक्त और वन विभाग के अधिकारियों को अविलंब जमीन उपलब्ध कराने का निर्देश दिया है। बता दें, national highway authority of India ने 2020 में ही इन सड़कों के निर्माण के लिए ठेकेदारों को चयनित कर काम ऑर्डर कर दिया था, लेकिन अभी तक इनके काम शुरू करने के लिए नियुक्ति की तिथि घोषित नहीं की जा सकी है। रेलवे का स्पीड ट्रायल सफल, दो घंटे में पूरी करे कोडरमा से मधुपुर की यात्रा। झारखंड के कोडरमा, गिरिडीह और देवघर जिले के रेल यात्रियों के लिए राहत भरी खबर है। दरअसल आने वाले कुछ दिनों में कोडरमा से देवघर जिले के मधुपुर तक 135 किलोमीटर की दूरी मात्र सवा दो घंटे में पैसेंजर ट्रेन तय करेगी। बता दें, अभी इस दूरी को तय करने में साढ़े तीन घंटा का वक्त लग रहा है। मालूम हो कि सोमवार को कोडरमा से महेश मुंडा 110 किलोमीटर की दूरी का 80 किलोमीटर प्रति घंटा की रफ्तार से ओएमएस स्पेशल ट्रेन से ट्रायल किया गया था। मास्क पहनने को लेकर जामताड़ा विधायक की सलाह, बोले हमेशा न करें उपयोग। झारखंड में कोरोना संक्रमण की रफ्तार में हर दिन तेजी आ रही है। बता दें, राज्य के दो मंत्री बन्ना गुप्ता और मिथिलेश ठाकुर इसकी चपेट में आकर होम आइसोलेशन में हैं। इसके बावजूद जामताड़ा विधायक डॉक्टर इरफान अंसारी मास्क पहनने को लेकर अलग ही तर्क दे रहे हैं। कहते हैं, लोग लंबे समय तक मास्क पहनने से बचे, सिर्फ भीड़ भाड़ वाले जगहों पर ही मास्क का उपयोग करें। इसके अलावा कोरोना की तीसरी लहर से लोगों को नहीं डरने की सलाह दे रहे हैं। बता दें, जामताड़ा विधायक डॉक्टर इरफान अंसारी अपने बयानबाजी से हमेशा सुर्खियों में रहते हैं। इस बार मास्क पहनने पर अपनी राय दी है। कहते हैं, एमबीबीएस डॉक्टर होने के नाते कहता हूं कि लंबे समय तक लोगों को मास्क का इस्तेमाल नहीं करना चाहिए।
सिमडेगा मॉब लिंचिंग मामले में मृतक की पत्नी राज्यपाल से सीबीआई जांच की की मांग। सिमडेगा मॉब लिंचिंग का मामला तूल पकड़ता जा रहा है। बता दें, मंगलवार को मृतक संजू प्रधान की पत्नी सपना देवी ने राज्यपाल रमेश बैस से भेंट कर इस मामले की सीबीआई जांच की मांग की है। बता दें, इससे पहले सोमवार को भाजपा प्रतिनिधिमंडल ने भी राज्यपाल श्री बैस से भेंट कर सीबीआई जांच की मांग समेत मृतक के परिजनों को 10 लाख रुपए, सरकारी नौकरी और सुरक्षा मुहैया कराने की मांग की थी। हजारीबाग से तीन नक्सली गिरफ्तार। हजारीबाग जिला अंतर्गत कटमदाग रेलवे साइडिंग में घटना को अंजाम देने की योजना बनाते नक्सली संगठन टीपीसी के सब जोनल कमांडर समेत तीन आरोपियों को हजारीबाग पुलिस ने गिरफ्तार किया है। बता दें, गिरफ्तार नक्सलियों के पास से भारी मात्रा में हथियार बरामद हुआ है। गिरफ्तार नक्सलियों में टीपीसी का सब जोनल कमांडर चतरा जिला अंतर्गत सिमरिया स्थित चोपे गांव के सरजू अगेरिया उर्फ कपिल उर्फ ननकू अगेरिया सक्रिय सदस्य बोगदा के राजीव गांझू उर्फ बौना शामिल हैं। साहिबगंज पुलिस ने 50 लाख की मोबाइल किया जब्त। झारखंड के साहिबगंज जिले की राजमहल पुलिस ने सोमवार की देर रात बड़ी कार्रवाई करते हुए राधानगर थाना क्षेत्र के पियारपुर गांव स्थित कुख्यात चोर आलम शेख के घर में छापेमारी कर चोरी के नब्बे लेटेस्ट स्मार्टफोन बरामद की है। हालांकि अंधेरे का फायदा उठाते हुए कुख्यात आलम शेख नदी में कूदकर भागने में सफल रहा। ये बातें मंगलवार को एसडीपीओ कार्यालय कक्ष में आयोजित प्रेस वार्ता के दौरान राजमहल एसडीपीओ अरविंद कुमार सिंह ने कही। गणतंत्र दिवस समारोह में बुजुर्ग और बच्चों को जाने की अनुमति नहीं। रांची के मोराबादी मैदान में गणतंत्र दिवस समारोह का आयोजन कोरोना संक्रमण को देखते हुए किया जा रहा है। बता दें, समारोह में 60 साल से अधिक और 18 वर्ष से कम उम्र के लोगों को आने की अनुमति नहीं रहेगी। वहीं परेड और झांकियों का प्रदर्शन कोरोना गाइडलाइन के अनुसार किया जाएगा। बता दें, रांची के उपायुक्त छवि रंजन ने मंगलवार को अधिकारियों के साथ वर्चुअल बैठक करते हुए निर्देश दिया। बैठक में वरीय पुलिस अधीक्षक, उप विकास आयुक्त, अपर जिला दंडाधिकारी विधि व्यवस्था, अनुमंडल पदाधिकारी सदर, परियोजना निदेशक शामिल थे। सदर अस्पताल रांची में कोरोना के 480 बेड। कोरोना मरीजों की बढ़ती संख्या को देखते हुए सदर हॉस्पिटल प्रबंधन अलर्ट मोड में हो गया है। वहीं सेकेंड वेव की परेशानियों से सीख लेते हुए अभी से ही तैयारी तेज कर दी गई है। बता दें, हॉस्पिटल में अब कोरोना के मरीजों के लिए 480 बेड पूरी तरह से तैयार है। वहीं सीरियस मरीज के लिए वेंटिलेटर, एचएफएनसी बेड भी रिजर्व रखे गए हैं, जिससे मरीजों को जरूरत पड़ने पर उनका इलाज किया जा सके। इसके अलावा हॉस्पिटल में ऑक्सीजन प्लांट को भी चालू कर दिया गया है।
पुलिस वालों को गाइडलाइन का पालन करने को कहा। राजधानी रांची में कोरोना का कहर जारी है। इस बीच रांची के डीआईजी ने पुलिस के सभी अधिकारी व पदाधिकारियों को कोरोना प्रोटोकॉल पालन करने का सख्त निर्देश दिया है। डीआईजी ने बताया कि यदि कोई पुलिस विभाग के लोग कोरोना प्रोटोकॉल का पालन नहीं कर रहे हैं तो उन पर कड़ी कार्रवाई की जाएगी। इसके लिए उन्होंने आदेश जारी किया है कि ऑफिस में कार्यरत सभी कर्मी और पुलिस के लोग एन एच पंचानवे मास्क का यूज करें और बढ़ते हुए कोरोना वायरस को रोकने में मदद करें। उन्होंने बताया कि अधिकारी और कर्मी के द्वारा हाल के दिनों में एन एच पंचानवे मास्क नहीं पहना जा रहा। इसके लिए डीआईजी ने महामारी को मद्देनजर रखते हुए सभी पदाधिकारियों और कर्मियों को मास्क और कोरोना महामारी की रोकथाम के लिए कोरोना प्रोटोकॉल पालन करने का आदेश दिया है। जेल में शराब पार्टी का वीडियो वायरल। झारखंड के कुख्यात गैंगस्टर का रुतबा जेल में भी कम नहीं होता है। बता दें जेल में भी गैंगस्टर की शराब पार्टी और मस्ती बिना किसी डर के चलती रही है। बता दें झारखंड के गुमला मंडल कारा से आई तस्वीरें बयां कर रही है। अगर जेल के अंदर भी आपको अपराधियों का रुतबा देखना है तो आप मंडल कारा गुमला की तस्वीर को देखें। इसमें बताया जाता है कि इस जेल में शराब से लेकर नशे की हर चीज़ मिलती है। सिर्फ आपके पास पैसे होने चाहिए और अगर आपके पास पैसे हैं और आप कुख्यात अपराधी हैं तो भी आप जेल में सारी सुविधाएं मिल जाएंगी। झारखंड सचिवालय चार दिन के लिए बंद। देश भर में कोरोना की तीसरी लहर तेजी से अपना कहर बरपा रही है। हर दिन कोरोना के नए मामले अपना ही रिकॉर्ड तोड़ रही है। बता दें हालात ऐसे हैं कि हर दिन डेढ़ लाख से ज़्यादा लोग संक्रमित हो रहे हैं। कोरोना के खतरे को देखते हुए देश के कई राज्यों में सख्त पाबंदियां भी शुरू की गई है। वहीं झारखंड में भी सख्त पाबंदियां लगनी शुरू हो गई है। बता दें कि इसी कड़ी में कोरोना संक्रमण के खतरे से सहमे सचिवालय कर्मियों के लिए राहत की खबर यह है कि बुधवार के बाद से चार दिनों तक सचिवालय में छुट्टी होगी। तेरह जनवरी से सोहराई पर्व की छुट्टी है। वहीं चौदह जनवरी को मकर संक्रांति की छुट्टी, पंद्रह जनवरी को शनिवार होने के कारण सचिवालय बंद रहेगा। वहीं सोलह जनवरी को रविवार को साप्ताहिक अवकाश है। झामुमो ने रघुवर दास पर लगाया आरोप। हेमंत सरकार के दो साल के कार्यकाल पर सोमवार को सवाल उठाने वाले पूर्व मुख्यमंत्री रघुवर दास के खिलाफ मंगलवार को सत्तारूढ़ झारखंड मुक्ति मोर्चा ने घेराबंदी की। मोर्चा के महासचिव सुप्रियो भट्टाचार्य ने कहा कि हेमंत सरकार ने कोरोना काल में दीदी किचन और थाने में भोजन की व्यवस्था कर किसी को भी भूख से मरने नहीं दिया। रघुवर दास जब मुख्यमंत्री थे तब उनके पाँच साल के शासनकाल में संतोषी सहित छब्बीस लोगों की भूख से मौत हुई। वहीं राज्य में सोलह किसानों ने आत्महत्या की और उन्मादी भीड़ हिंसा की अठारह घटनाएं हुई।
अधिवक्ताओं को दी जाए सौ करोड़ की आर्थिक सहायता राशि। झारखंड अधिवक्ता मंच के अध्यक्ष रविंद्र कुमार ने राज्य के अधिवक्ताओं के लिए कोविड 19 महामारी में आर्थिक मदद के लिए मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन से सौ करोड़ रुपए सहायता राशि उपलब्ध कराने की मांग की है। इस संबंध में मुख्यमंत्री को पत्र लिखा गया है, जिसमें कहा गया है कि अधिवक्ता समाज के प्रहरी एवं उचित मार्गदर्शन होते हैं और वर्तमान कोविड 19 महामारी में झारखंड के लगभग 400 अधिवक्ता संक्रमित हैं। इतना ही नहीं, 22 अप्रैल 21 से न्यायालय पूरी तरह नहीं चल पा रहा, जिससे आम जनता को न्याय सुलभ नहीं हो पा रही है। वहीं अधिवक्ताओं की वित्तीय स्थिति अच्छी नहीं है। लातेहार में रेल इंजन और ट्रॉली में टक्कर से तीन की मौत, दो घायल। झारखंड में लातेहार जिले में रेल इंजन और ट्रॉली के बीच भिड़ंत में तीन लोगों की मौत हो गई। इस हादसे में दो अन्य लोग घायल हुए हैं। बता दें, घटना चंदवा थाना क्षेत्र के निद्रा और मैक्लुस्कीगंज रेलवे स्टेशन के बीच की है। रेलवे सूत्रों ने बताया कि मंगलवार को रेलवे की बिजली दुरुस्त करने वाली रेल इंजन और रेलवे की पटरी को चेक करने वाली ट्रॉली की आपस में भिड़ंत हो गई। धन्यवाद। यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बॉल का बेल आइकन दबाइए। साथ साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। साथ साथ आप हमें कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक अवश्य दें। Thank you.